नमस्कार साथियों, तो चलिए आज के दैनिक जागरण में क्या खास खबरें हैं उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और याद रखिए, दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण है तो इसमें आप लोगों को महत्वपूर्ण खबरें ही देखने को मिलेंगी। एक आप देखिए, उड़ीसा में एक दुर्घटना हुई और ट्रेन हादसा हुआ है और जिसमें आप देखेंगे 70 लोगों की मौत हो चुकी है और 350 से अधिक घायल हो चुके हैं। तो ऊपर वाले से दुआ करिए कि इनकी आत्मा को शांति मिले और जो घायल हुए हैं उनके आप देखेंगे जल्दी वो सही हो जाए। और आप देखिए जो चेन्नई इसका ये नंबर दिया गया है और सालीगांव ये हेल्पलाइन नंबर है, क्या है, हेल्पलाइन नंबर है, ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। ये आप देखिए कोरोमंडल एक्सप्रेस ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त हुई है। और एक बात और आप लोग याद रखिए, उड़ीसा को आप लोग देख लीजिए। उड़ीसा की बात करें तो भुवनेश्वर इसकी राजधानी देखने को मिलेगी आपको। और आप देखिए नवीन पटनायक साहब यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, गणेशी लाल यहाँ के राज्यपाल हैं। विधानसभा में एक सौ सैंतालीस सीटें हैं, राज्यसभा में 10 सीटें हैं, लोकसभा में इक्या कितनी 21 सीटें हैं। 1,55,707 वर्ग किलोमीटर में आपका उड़ीसा फैला हुआ है। इसकी सीमा पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश से लगती है। किससे लगती है? आंध्र प्रदेश से लगती है। ये आप लोग याद रखिएगा। Muslim League secular party Rahul Gandhi कह रहे हैं। ये आप देखिए आई यू एम एल से गठबंधन पर अमेरिका में बोले पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष, कहा कि आगामी 3 या 4 चुनाव में हो जाएगा भाजपा का सफाया और 60% भारतीय भाजपा और नरेंद्र मोदी को नहीं देते हैं वोट। ये आप देखिए मुस्लिम लीग की किसकी बात हो रही है, ये आप देखिए 1906 में जो बनाई गई है उसकी बात होती है, चालू होती रहती है। और आप देखते हैं उसी आधार पर कई पार्टियां भी देखने को मिलती हैं, उसी आधार उसी तरह की पार्टियों की बात होती है। और कांग्रेस की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि 28 दिसंबर 1885 में स्थापना हुई थी एक संगठन के रूप में देश की आजादी के लिए। आगे चलकर आप देखते हैं कि यही एक राजनीतिक दल बन गया था। पहले अध्यक्ष इसके कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी, और इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम थे और उसी के लीडर हैं राहुल गांधी। ना वकील चुस्त ना गवाह, ऊपर से स्टेट ने बढ़ाया मुकदमों का बोझ। आपको बताया था ना कि आप देखिए चमनलाल मुकदमों की सुनवाई वकीलों की अनुपलब्धता के कारण अटकी हुई है और लाखों मुकदमे आप देखते हैं कि पेंडिंग में डले हुए हैं। यूजीसी, यूसीसी को लेकर काम करने पर विचार कर रहा है विधि आयोग। ये आप देखिए समान नागरिक संहिता की बात हो रही है। समान नागरिक संहिता कहने का मतलब होता है कि सबके लिए समान कानूनों को बात को लेकर बात हो रही है, ठीक है। गृह मंत्री की अपील पर मणिपुर में लोगों ने 140 हथियार सौंपे। अमित शाह ने कहा है कि जल्द ही राज्य में चलाया जाएगा जांच अभियान, किसी के पास हथियार मिलने पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। जो आप देख रहे हैं कि मणिपुर में जो जातीय हिंसा हुई है उसी को लेकर बात हो रही है।
और मणिपुर को अगर आप लोग देखना चाहें तो आप देखिए ये मणिपुर आपको देखने को मिलेगा। इम्फाल इसकी राजधानी है। इसकी सीमा आप देखिए नागालैंड, असम, मिजोरम से लगती है। अंतर्राष्ट्रीय इसकी सीमा म्यांमार से लगती है। किससे? म्यांमार, बर्मा से लगती है। ये आप देखेंगे कि 1956 में इसे केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था और 1972 में इसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। आप देखते हैं कि एन बीरेन सिंह यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, अनुसुईया उइके यहाँ की राज्यपाल हैं। विधानसभा में 60 सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में दो सीटें हैं। बाईस हजार तीन सौ सत्ताईस वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें, ठीक है। ये आप देखिए पीएम मोदी की पहल पर सुलझे कई मुद्दे। ये प्रचंड कह रहे हैं, आप देख रहे हैं कि नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल प्रचंड कह रहे हैं सीमा विवाद को द्विपक्षीय वार्ता से हल करने की रखी बात, और नेपाली प्रधानमंत्री ने भारत को ऐतिहासिक भी बताया। ये भारतीय यात्रा पर आए हुए थे नेपाल के प्रधानमंत्री। ये आप देखिए उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम और पश्चिम बंगाल, पाँच राज्यों की सीमा लगती है हमारी इससे, तो ये आप लोग देखेंगे। ब्रजभूषण सिंह को स्थगित करनी पड़ी अयोध्या रैली, नहीं मिली अनुमति। ये आप सभी जानते हैं कि जो महिला पहलवानों की यौन शोषण का आरोप लगाए भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष रहे, पूर्व अध्यक्ष हैं और भाजपा पार्टी के सांसद हैं इनके ऊपर। ये उत्तर प्रदेश से आते हैं, ठीक है। अमेरिकी कांग्रेस को दोबारा संबोधित करेंगे पीएम मोदी साहब। ये आप देखिए नरेंद्र मोदी साहब अब देखिए 22 जून 2023 को अमेरिका जा रहे हैं, तो ये भी जाएँगे। केजरीवाल को सोरेन से नहीं मिला ठोस आश्वासन। ये आप देखेंगे कि जो अध्यादेश आया ना दिल्ली में, आप देखते हैं कि जो कर्मचारी होती है इनकी नियुक्ति और स्थानांतरण को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने आपने देखा होगा कि अरविंद केजरीवाल साहब को शक्तियाँ दे दी थी, लेकिन अब देखिए अध्यादेश के द्वारा उसे केंद्र सरकार को फिर सौंपने की तैयारी हुई ना, उसी को लेकर बात हो रही है। और दिल्ली की बात करें तो केंद्र शासित प्रदेश है, नई दिल्ली इसकी राजधानी, विधानसभा में सत्तर सीटें, राज्यसभा में आपको तीन सीटें, लोकसभा में सात सीटें देखने को मिल जाएँगी, ठीक है। और आप देखेंगे कि अरविंद केजरीवाल यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। गलवान के हीरो की पत्नी ने एलएसी पर मोर्चा संभाला। उत्तरी कमान के प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने पूर्वी लद्दाख में एलएसी पर तैनात रेखा के जज्बे को सराहा। लेफ्टिनेंट रेखा सिंह सेना की ऑर्डिनेंस में है तैनात, पहली पोस्टिंग के अनुभव इनके, और शिक्षिका थी ये, आप देखेंगे कौन, रेखा। और आप देखिए शादी से पहले रेखा सिंह जवाहर नवोदय विद्यालय में शिक्षिका थी। शादी के महज पंद्रह महीने बाद ही जब पति दीपक बलिदान हुए तो रेखा पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा था। अब आप सोचिए इस तरह की महिलाओं के, और आप देखिए उनके जो आप देखते हैं कि शहीद हो जाते हैं पति, उनसे देश टिका हुआ है, ना कि इन नेताओं से आप देखते हैं जो फर्जीवाड़े की बातें करते रहते हैं। अब आप देखिए ये राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से जुड़ी हुई खबरें हैं। मंत्री रहते अठारह विभागों को संभाला, तब पत्नी से मिलने का समय नहीं मिला, ईडी कह रही है मनीष सिसोदिया के लिए। ईडी यानी कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की बात हो रही है, प्रवर्तन निदेशालय की बात कर रहा हूं मैं। और इसकी स्थापना की बात करें तो कब हुई थी इसकी स्थापना? एक मई उन्नीस सौ छप्पन में। नई दिल्ली में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा।
हाईकोर्ट के फैसले से सैकड़ों भूखंडों का रास्ता साफ हुआ है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने यमुना प्राधिकरण क्षेत्र के नौ गांव के किसानों की याचिका खारिज कर दी है और जमीन अधिग्रहण के लिए अर्जेंसी क्लॉज को सही ठहराया है इसने कोर्ट ने। हाईकोर्ट ने के फैसले से प्राधिकरण के सेक्टरों में आवंटित सैकड़ों भूखंड का रास्ता साफ हो गया इससे। ये आप देखिए डेरावल नगर से पुल बंगस के बीच सुरंग की खुदाई शुरू हो रही है। ये आप देखेंगे अट्ठाईस दशमलव बानवे किलोमीटर लंबी होगा जनकपुरी पश्चिमी आर के आश्रम कॉरिडोर। और आप देखिए दो दशमलव दो किलोमीटर लंबी सुरंग बनी जनकपुरी पश्चिम से कृष्णा पार्क एक्सटेंशन के बीच और उन्नीस दशमलव बावन किलोमीटर हिस्सा एलिवेटेड व नौ दशमलव चालीस किलोमीटर हिस्सा भूमिगत है और सात दशमलव दो किलोमीटर डेरावल नगर से आर के आश्रम के बीच का हिस्सा भूमिगत हो, होगा, ये भी देखने को मिलेगा। ये आप देखिए अगले छह माह में तैयार होगा दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे आपका। और भारत को पाँच ट्रिलियन डॉलर की आर्थिकी बनाने के लिए विश्व स्तरीय सड़कें जरूरी है, हमारे नितिन गडकरी साहब कह रहे हैं, सबसे अच्छा काम उन्हीं का है। ठीक है, उच्च शिक्षण संस्थानों की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के बनेंगे नियम। शिक्षण संस्थानों को अब हर साल देनी होगी अपनी प्रगति रिपोर्ट, अच्छी बात है आप देखेंगे। और नई शिक्षा नीति भी आप देखिए लागू हो चुकी है। व्यक्ति, परिवार और जाति पर केंद्रित राजनीति का विकसित भारत में स्थान नहीं है। हमारे आप देखिए कि कौन कह रहे हैं, रक्षा मंत्री साहब कह रहे हैं। चीन में भारतीय पत्रकार हो रहे हैं परेशान, ये बागची कह रहे हैं सैन्य तनाव का असर चीन भारत के बीच वीजा प्रक्रिया पर भी पड़ रहा है। और नेपाल भारत की आपत्तियों को भारत ने किया नजरअंदाज। नए संसद भवन में अखंड भारत की भित्ति चित्र का पाकिस्तान व नेपाल में विरोध किया गया था। चलिए ये करते रहेंगे। पांच वर्षों में 180 की रफ्तार से सभी ट्रैक पर दौड़ने लगेगी ट्रेनें। और हमारे ये कौन कह रहा है, अश्विनी वैष्णव साहब कह रहे हैं, रेल मंत्री साहब कह रहे हैं। ठीक है, बाकी आप देखिए सही सलामत रहें ट्रेनें। नौकरियां, महंगाई, अमेरिकी अर्थव्यवस्था। देखिए ये भी कार्टून आप देख रहे हैं, इस तरह के कार्टून भी कई बार पूछ लिए जाते हैं, उस पर आपकी राय पूछी जाती है तो जरूर दिया करिएगा, क्या सोचते हैं आप इस कार्टून से। ये सब आप देख रहे हैं राजनीति की खबरें हैं। तो कांग्रेस ने याद दिलाया, आडवाणी ने की थी जिन्ना की प्रशंसा, कहा था धर्मनिरपेक्ष। और जिन्ना कौन, आप देखिए किसकी बात हो रही है, जिन्ना पाकिस्तान को अलग अलग करने वाले की बात हो रही है। आप देखते हैं अलग देश की, उसी ने सबसे ज्यादा मांग की थी, मोहम्मद अली जिन्ना की बात हो रही है। चलिए ये भी आप देखते रहिए।
अब आप देखिए कहाँ है, मध्य प्रदेश में भी चुनाव है आप, आपके विधानसभा के, राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में है। और ये सब चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के आर्टिकल 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की है। और आप देखेंगे कि इसकी स्थापना 25 जनवरी 1950 में की गई थी। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। ये आप देखिए शिवाजी महाराज ने राष्ट्र की एकता अखंडता को कायम रखा है। पीएम ने कहा उनकी कार्यनीतियों और शासन प्रणाली आज भी प्रासंगिक है। ये आप देखिए उनके छत्रपति महाराज शिवाजी महाराज को श्रद्धांजलि दी गई ना, 350वीं वर्षगांठ समारोह में सम्मिलित हुए हैं। इतिहास के बारे में आप लोग शिवाजी के बारे में पढ़ते होंगे, छत्रपति शिवाजी के बारे में, छत्रपति शिवाजी के बारे में। इनकी अगर हम लोग बात करें ना टाइमिंग की, तो आप देखेंगे कि माना जाता है कि इनका जन्म 19 फरवरी अट्ठा उन्नीस फरवरी 1630 में हुआ था और 3 अप्रैल 1680 में इनकी डेथ हो गई थी। तो उन्हीं की बात हो रही है शिवाजी की, ठीक है, छत्रपति शिवाजी एक भारतीय शासक और भोंसले के सदस्य थे, भोंसले मराठा वंश। शिवाजी ने बीजापुर की गिरती हुई आदिल शाही सल्तनत से अपने आप को स्वतंत्र कर लिया था, उन्हीं की बात हो रही है। ये नरसंहार में आप देखिए 42 वर्ष बाद फैसला, 75 वर्षीय वृद्ध को आजीवन कारावास हुआ है। ये 1921 में आप देखते हैं कि अनुसूचित जाति के 10 लोगों की हुई थी हत्या, 9 और आरोपितों की अभी तक मौत हो चुकी है। ये उत्तर प्रदेश की घटना है। आप सोचिए 1981 का फैसला अभी आकर आप देखिए आया है, 42 साल बाद, सोच सकते हैं क्या है। अशांति से प्रभावित नहीं होगी राष्ट्रपति की सर्बिया यात्रा, विदेश मंत्रालय हमारे कह रहा है। चीन सीमा को जोड़ने वाले वैली ब्रिज से सुचारू हुआ यातायात। ये जोशीमठ मलारी हाईवे पर बुरा, बु, बुरांस में आप देखिए गार्डन पुल टूटने से कट गया था संपर्क। बीआरओ ने डेढ़ माह में तैयार किया है ये पुल और सीमांत क्षेत्र के निवासियों को राहत भी मिली है इससे। बीआरओ यानी कि किसकी, सीमा सड़क संगठन की बात हो रही है, इसके बारे में भी याद रखिएगा। इस तरह के जो छोटे-छोटे संगठन होने थे ना, उनके बारे में जरूर याद रखा करिएगा। कई बार आप देखते हैं कि उनसे क्वेश्चंस क्या रहता है, पूछ लिए जाते हैं। Border security border border road organisation की बात हो रही है। सात अप्रैल सात मई 1960 में इसकी स्थापना हुई थी। कब? 7 मई 1960 में। नई दिल्ली में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। अगर हम विधि आयोग की बात करते हैं ना, तो इसकी स्थापना आप देखिए पहली बार 1834 में हुई थी, जरूर याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। यह कानून न्याय मंत्रालय के सलाहकार निकाय के रूप में काम करता है विधि आयोग भारत में, जरूर याद रखिएगा।
ये आप देखिए आईजी के नाम पर ली 20 लाख की रिश्वत, एसपी समेत 5 पर केस दर्ज हुआ है संत बाबा दयाल सिंह हत्याकांड में आप देखेंगे। और विजिलेंस टीम की ओर से फरीदकोट के एसपी व डीएसपी से ढाई घंटे पूछताछ के बाद एक कार्रवाई हुई है। ये आप देखिए 7 नवंबर 2019 को फरीदकोट के गांव कोट सुखिया स्थित डेरा बाबा हरदास के प्रमुख संत बाबा दयाल दास की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी उसी मामले की। पिता की मृत्यु के बाद आप देखिए मां ही बच्चों की प्राकृतिक प्राकृतिक अभिभावक है। और एसडीएम नालागढ़ के आदेश के खिलाफ दायर याचिका पर व्यवस्था, कोर्ट ने यह भी स्पष्ट किया है कि बच्चों के संरक्षण के लिए मां का अधिकार पूर्ण नहीं है। ये आप देखिए कि कहां प्रदेश हाईकोर्ट ने आप देखिए नाबालिग बच्चों के संरक्षण से संबंधित एक मामले में व्यवस्था दी कि पिता की मृत्यु के बाद मां उनकी प्राकृतिक क्या होगी, अभिभावक होगी। ये आप देखिए फूड सप्लीमेंट की आड़ में नकली दवाओं के उत्पादन पर मानवाधिकार आयोग सख्त हुआ है। और स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय एफ एस एस ए आई व औषधि महानियंत्रक को नोटिस जारी किया है। और आप देखिए अगर मानव अधिकार आयोग की बात करें तो आप देखेंगे 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पहले इसके अध्यक्ष थे रंगनाथ मिश्रा, वर्तमान में कौन है ये आप लोग बताइएगा, ठीक है। नियम बनाकर सरकार करा सकती है प्रतिदिन पूजा की व्यवस्था, ये हाईकोर्ट कह रहा है। ज्ञान ज्ञानवापी परिसर श्रृंगार गौरी की निमित्त पूजा का मामला है ना जो बनारस में, उसी पर आप देखते हैं ये हाईकोर्ट कह रहा है, ठीक है। ये आप देखिए फ्रैंको मुलक्कल के खिलाफ अपनी लड़ाई जारी रखेगी नन। फ्रैंको मुलक्कल के जलंधर के बिशप के तौर पर इस्तीफा देने के बाद एक दिन बाद सेव आवर सिस्टर्स अभियान चलाने वाले वालों ने शुक्रवार को कहा है कि उन पर दुष्कर्म का आरोप लगाने वाली नन कानूनी माध्यम से अपनी न्याय की लड़ाई जारी रखेंगे। चलिए चलता रहता है ये मामला। हिजाब मामले में आप देखिए दमोह स्कूल की मान्यता रद्द की गई है। आप देखिए बच्चों को एक तरह से आप देख रहे होंगे कि क्या हिजाब पहनने का जो मामला आया था ना, उसी की बात हो रही है मध्य प्रदेश में। तंबाकू छोड़ने वालों में आप देखिए उत्तर प्रदेश के लोग सबसे आगे हैं। एक साल में आप देखिए उत्तर प्रदेश के एक लाख तेईस हजार पाँच सौ आठ लोगों ने छोड़ा है तंबाकू उत्पादों का प्रयोग। चलिए, और आप देखते हैं कि नुकसानदायक होती है, आप सभी जानते हैं, उस पर चेतावनी भी रहती है, लेकिन फिर भी हम लोग पीते रहते हैं लोग चेतावनी सुनने के बाद भी। ताजमहल में आप देखिए योग उत्सव, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का मनाया जाता है, ये आप लोग जरूर बताइएगा। अब यही लिखा हुआ है 21 जून को मनाया जाता है। चलिए ये बताइए कि कब से मनाना शुरू हुआ था, ठीक है।
ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका के नागरिकों से ठगी करने वाले फर्जी कॉल सेंटरों का भंडाफोड़ हुआ है। वहां छोड़िए, हमारे भारत में भी खूब हो रहा है, तो ध्यान रखा करिएगा। ट्रैकिंग के रोमांच व आस्था को मिलता नया शिखर। हिमाचल के सिरमौर में स्थित चूड़ चूड़धार में अप्रतिम नैसर्गिक सौंदर्य के बीच विराजे महादेव के असावतार सिरगुल महाराज, ये आप देख लीजिए। और देखिए अगर हम लोग हिमाचल प्रदेश की बात करें तो आप देखिए शिमला और धर्मशाला इसकी राजधानी है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा चाइना से लगती है। राज्यों में लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा और, और आप देखते हैं कि उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड से लगती है। विधानसभा में अड़सठ सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें हैं, लोकसभा में चार सीटें आपको देखने को मिल जाएंगी यहाँ। अब आप देख लीजिए ये क्या है, एडिटोरियल वाला पार्ट है। और ये आप देखिए प्रीलिम्स हो, मुख्य परीक्षा हो, इंटरव्यू हो, आपको हर जगह मदद पहुंचाते हैं। विकृत विमर्श को ध्वस्त करता सिंगोल, ये आप देखिए सिंगोल उसी भावना का विस्तार है जिसके तहत संविधान की हस्तलिखित मूल प्रतियों में रामायण, महाभारत और वैदिक परंपरा के चित्र बनाए गए हैं। और नए संसद भवन में आप देखते हैं कि आया हुआ है ना सिंगोल, तो उस पर काफी चर्चा भी हो रही है। संसद के नए भवन में स्थापित सेंगोल के इतिहास को जहां कांग्रेस ने व्हाट्सएप विश्वविद्यालय जनित बताकर फर्जी को, तो राकापा ने वैदिक मंत्रों के साथ राजदंड की स्थापना देश को पीछे धकेलने वाला है। और वामपंथियों ने सेंगोल को मध्यकालीन सामंतवादी व्यवस्था तो सपा ने ब्राह्मणवादी आधिपत्य का प्रतीक बता दिया है। एक बात आप लोगों को बता दूं, इसका सीधा सा मतलब आप लोग समझिए। चोल साम्राज्य से आप देखते हैं कि इसका शासन जुड़ा हुआ है। उस समय आप देखिए कि एक हाथ से सत्ता दूसरे हाथ में जाती थी। आप देखते हैं कि सेंगोल का एक तरह से स्थानांतरण किया जाता है। जो धर्म गुरु थे वो उसे उस राजा को जिसके पास शक्ति जा रही है उसे सौंप देते थे। और अभी आपने देखा है कि जब आप देखिए माउंटबेटन साहब हमारे देश से गए तो नेहरू साहब को आप देखिए देश के पहले प्रधानमंत्री को वो सौंप गए थे। फिर आप देखते हैं वो आनंद भवन, जो आप आनंद संग्रहालय देखते हैं ना इलाहाबाद में, नेहरू का आप देखिए घर, नेहरू पंडित जवाहरलाल नेहरू का घर उसमें रखा गया था। अभी उठाकर नई संसद भवन में रखा गया है, तो उसी को लेकर ये सब बातें हो रही हैं। और आप देखते हैं कि विरोध प्रदर्शन हो ही रहा है, तो अपनी अपनी बातें लिख रहे हैं, ये सब चलता रहेगा। आप देखिए ज़्यादा परेशान नहीं होना है आपको। इस पर कई बार हम लोग बात कर चुके हैं, आपको पढ़ना है तो पढ़ लीजिए। केरल के खौफनाक सच को बताती फिल्म। केरल में केवल हिंदू लड़कियां ही निशाने पर नहीं है, बल्कि ईसाई समुदाय की लड़कियां भी हैं। ये आपने देखा है the Kerala story I movie आई हुई है ना, तो उसी को लेकर आप देख रहे हैं जो बातें चल रही हैं कि धर्म परिवर्तन करवा के आप देखिए पच्चीस हजार से ज़्यादा लड़कियों को कई देशों में भेजा गया है, धर्म परिवर्तन करवाया गया है, तो वही सब चल रहा है बातें। कितना सच है या तो वो मूवी वाले जानते होंगे या आप देखते हैं जो रिसर्च की गई है वो जानते होंगे। चिंता का परित्याग, चिंता को आकारण ही चिं-, चिंता के समान नहीं कहा गया है। यदि एक बार चिंता मन में स्थायी रूप से घर बना ले तो स्वास्थ्य, स्वास्थ्य व्यक्ति को भी बीमार बना देती है। चलिए आप देखते हैं कि चिंता से ज़्यादा आप पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, थोड़ा अच्छे से रहिए। पंथ निरपेक्षता का उपहास, राहुल गांधी आप देख रहे हैं कि जो अमेरिका यात्रा पर गए हुए हैं, तो वही आप देखें जो बयानबाजी हो रही है, और आप देखते हैं कि उसी उन्हीं के आलोचना भी खूब हो रही है, तारीफ भी कई लोग कर रहे हैं, कुछ लोग आलोचना कर रहे हैं। परीक्षा परिणाम, उत्तराखंड में शिक्षा विभाग ऐसी पहल ऐसी पहल करने जा रहा है जो आने वाले वर्षों में उत्तराखंड बोर्ड की हाई स्कूल और इंटर परीक्षाओं का परिणाम सुधारने का मजबूत आधार बन सकती है। इसके तहत प्राथमिक की व उच्च प्राथमिक से लेकर माध्यमिक तक राजकीय विद्यालयों की अर्धवार्षिक और वार्षिक गृह परीक्षाओं में उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन को पैमाना बनाया जाएगा। चलिए अच्छी पहल। आभासी मायाजाल में उलझते युवा, आज अधिकांश युवा इंटरनेट मीडिया की आभासी दुनिया में प्रसिद्ध होने के लिए अजीब प्रकार की हरकतें कर रहे हैं। ये तो आप लोग भी रील्स में देख रहे होंगे और एक लंबा समय आप देखते हैं कि उसी पर आप देखते हैं कि गुजार रहे हैं, और आप देखिए व्यू लाने के लिए क्या क्या नहीं किया जा रहा है, तो ये भी आप ध्यान दीजिएगा आप लोगों को। लेकिन नहीं ये सब देखना है आप लोगों को, अपनी पढ़ाई की ही सेट कर लीजिए। अगर आप मोबाइल खोल रहे हैं तो उस पर सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई की बातें होनी चाहिए, ना कि कोई और, ठीक है, ये याद रखिएगा। वित्तीय स्थिति सुदृढ़, कायम रहे सतर्कता। अभी कुछ समय पूर्व ही आरबीआई ने सरकारी क्षेत्र के 11 बैंकों को त्वरित सुधारात्मक ढांचे के तहत रखा था। वस्तुतः इन बैंकों में बैड लोन के खतरनाक स्तर तक बढ़ जाने के कारण ऐसा किया गया था। पिछले कुछ वर्षों के दौरान आप देखिए सरकारी बैंकों को कम पूंजी आधार और गैर पेशेवर प्रबंधक समेत कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ा और इस बीच केंद्र सरकार केंद्र सरकार व आरबीआई ने इन बैंकों की वित्तीय स्थिति सुधारने की दृष्टि से कई उपाय किए जो अब प्रभावी होते दिख रहे हैं। और आरबीआई की बात करें तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात हो रही है। 1 अप्रैल 1935 में स्थापना हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और आप देखिए कि जो बेड लोन की बात होती है ना, जो चुकाते नहीं है आप देखते हैं, उसी को बेड लोन में शामिल कर लिया जाता है, ठीक है। ये आप देखिए नंबर एक नंबर दो खरी खरी एक तरह से तंज कसा जाता है, राजनीति पर बातें हो रही हैं। फांकों को एक खोल में बंद करने की कोशिश, ये आप देखिए नीतीश कुमार हैं, या आप देखिए बिहार के मुख्यमंत्री साहब हैं, ये 2024 के लिए राजनीतिक गठबंधन तलाश रहे हैं। परीक्षा में एकरूपता का प्रयास, केंद्र और राज्यों के विभिन्न शिक्षा बोर्डों के मूल्यांकन प्रक्रिया में राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत एकरूपता लाने के लिए केंद्र सरकार प्रयासरत है, जो इस दिशा में एक सराहनीय पहल है। बहुत सारे लोग तो यही पक्ष हैं कि एक ही पढ़ाई होनी चाहिए, वो चाहे आपकी राष्ट्रीय स्तर की हो या सेंट्रल लेवल की हो। और आप देखिए काफ़ी बोर्ड आपकी पहल भी कर रहे हैं और एनसीईआरटी शामिल भी कर रहे हैं अपने पाठ्यक्रम में। ये आप देखिए पीएलआई और एफटीए, एफटीए से बढ़ेगा फार्मा कारोबार। अगले दो वर्षों में घरेलू उद्योग का कुल कारोबार 70 अरब डॉलर के करीब पहुंचने का अनुमान है। 50 अरब डॉलर है अभी फार्मा क्षेत्रों का कुल व्यापार। पच्चीस दशमलव उनतालीस अरब डॉलर रहा है फार्मा निर्यात दो हज़ार बाईस तेईस में, और दस दशमलव आप देखिए पैंतालीस परसेंट की वृद्धि रही है अप्रैल में फार्मा निर्यात में। 22 से आप देखिए 22 से अधिक प्रकार के कच्चे माल का उत्पादन शुरू हुआ है। चलिए आप देखिए पीएलआई की बात करें तो प्रोडक्शन लिंक इनिशिएटिव की बात हो रही है। एफटीए की बात करें तो आप देखिए मुफ्त व्यापार समझौते जो हो रहे हैं ना, उसी की बात हो रही है।
आयकर रिफंड में लगने वाले समय महत्वपूर्ण कमी की बात हो रही है। और सीबीडीटी चेयरमैन ने कहा है कि अब औसतन 16 घंटे में में दे रहे हैं रिफंड। सभी राज्यों में बनेगी व्यापार एवं निवेश डेस्क। ये आप देखिए वाणिज्य और उद्योग मंत्री साहब कह रहे हैं हमारे पीयूष गोयल साहब। विदेशी मुद्रा भंडार में चार अरब डॉलर की गिरावट देखने को मिल रही है। मई में टाटा मोटर्स की ईवी का बिक्री की बिक्री छियासठ प्रतिशत बढ़ी है इलेक्ट्रॉनिक वाहनों की। दो दिन बाद बढ़कर बंद हुए घरेलू शेयर बाजार। और एक सौ आप देखते हैं कि कितना बावन उड़ानों के साथ फिर संचालन होना चाहती है गो फर्स्ट। ये आप देखते हैं कि जो विमान कंपनी है ना दिवालिया होने की कगार पर है और वही चल रही है। एमपीसी की आगामी बैठक में ब्याज बदलाव की उम्मीद है। और ये आप देखते हैं मौद्रिक नीति की बात हो रही है, किसकी? मौद्रिक नीति की बात हो रही है। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा इसके बारे में। मौद्रिक नीति के बारे में भी कई बार क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। क्या किए ले जाते हैं? पूछ लिए जाते हैं। अगर हम लोग इसकी बात करें तो आप देखते हैं कि जो रेट, रेपो रेट हो, ये सब निर्धारित करती है ना रेपो रेट, उसी की बात हो रही है। ये आप देखिए मई 2016 में आरबीआई अधिनियम में संशोधन किया गया था ताकि देश की रूपरेखा नीतिगत ढांचे को संचालित करने के लिए केंद्रीय बैंकों को विधायी आदेश प्रदान किया जाए। और इसमें अगर मौद्रिक नीति समिति में बात करें तो अनुपात अनुत्पादक प्राधिकरण अधिनियम 1934 की धारा 45 जेड बी के तहत केंद्र सरकार को छह सदस्यीय वित्तीय नीति समिति का गठन करने का अधिकार है। और धारा आप देखते हैं कि 45 जेड बी में कहा गया है कि मौद्रिक नीति समिति मुद्रा लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक नीतियां निर्धारित करने के लिए बैंकों के लिए प्रासंगिक नीति समिति का निर्णय बैंकों के लिए समृद्ध है। और इसमें छह सदस्य होंगे आप देखेंगे। एक तो गवर्नर भारतीय रिजर्व बैंक के पदेन अध्यक्ष होंगे, उपराज्यपाल पुरातात्विक नीति के प्रवाह के रूप में, सेंट्रल बोर्ड को गो भी पर बैंक का एक अधिकारी आप देखते हैं, और केंद्र सरकार के तीन आप देखते हैं कि सदस्य रहेंगे, और इनकी केंद्र नियुक्तियों की ऐसे नहीं अर्थशास्त्र बैंकिंग क्षेत्र से जुड़े हुए लोग रहेंगे। तो टोटल छह सदस्य रहते हैं, तीन आरबीआई की तरफ से, तीन आप देखते हैं सरकार की तरफ से। एक तरह से एसबीआई लाइफ को मिली सहारा इंडिया की बीमा पॉलिसियां। एक खाद्य तेलों का मूल्य बारह रुपये तक घटाएगा, खाद्य मंत्रालय ने बैठक के दौरान घरेलू उद्योगों को दिए निर्देश। समलैंगिक जोड़े को सुरक्षा प्रदान करे दिल्ली पुलिस, ये हाईकोर्ट कह रहा है, आप देख रहे हैं। और समलैंगिक विवाह का मुद्दा आप देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में भी है। समान लिंग वाली शादी, लड़की लड़की से कर रही है, लड़का लड़की से, लड़का लड़के से कर रहा है शादी, तो इस तरह के मामले भी आ रहे हैं, तो उन्हीं की बात हो रही है। आतंक पर प्रहार का ब्रिक्स ने लिया संकल्प, भारत को परेशान कर रहे हैं सीमा पार आतंक को रोकने पर बनी सहमति। आप लोगों से देखिए कल ही मैंने बताया था आप लोगों को ब्रिक्स के बारे में, आज आपसे पूछ रहा हूं कि ब्रिक्स के बारे में आप क्या जानते हैं, कब इसकी स्थापना हुई है, इसके बारे में कौन-कौन से देश इसमें शामिल हैं, इसके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग नीचे जरूर रखिएगा। भारत और अमेरिका के साथ अरब अरब देशों के गठजोड़ से बढ़ेगी स्थिरता, सुरक्षा परिषद की अध्यक्ष नूसी बेह ने कहा है भारत और यूएई का सहयोग सबके लिए उदाहरण है। आप देखिए सुरक्षा परिषद की बात हो रही है ये, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। ये राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है ना, उसी की बात हो रही है। इसके बारे में भी आप लोगों को बता देता हूं। यूनाइटेड नेशंस की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 में। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में देखने को मिलेगा। सुरक्षा परिषद में 5 स्थायी सदस्य हैं और आप देखिए इनके पास क्या रहता है, एक तरह से इनके पास क्या रहता है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के 5 सदस्यों के पास वीटो शक्ति एक तरह से। इसमें China, France, Russia, United Kingdom और यूएसए। आप देखिए अगर इनमें से कोई प्रस्ताव आ रहा है, इनमें से एक भी उसके विरोध में हो जाता है तो वो प्रस्ताव रिजेक्ट हो जाता है, पास नहीं होता है, ठीक है। और आप देखते हैं कि 10 अस्थायी सदस्य रहते हैं इसमें। 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अगले अध्यक्ष होंगे त्रिनिदाद के डेनिस फ्रांसिस, इनका नाम भी याद रखिएगा आप लोग। ये स्पेन में शुरू हुआ जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल, ये भी आप देखिएगा कहाँ हुआ, स्पेन में। इमरान के करीबी खट्टक और केसर उस्मान ने पार्टी छोड़ी। आप देखिए इमरान खान पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री के दिन भी बुरे चल रहे हैं, तो उन्हीं की बात हो रही है। पाकिस्तान देखें तो लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, 5 राज्यों की सीमा लगती है हमारी। पाक ने आप देखिए 200 भारतीय मछुआरों और 3 नागरिकों को रिहा किया है। धोखे से आप देखते हैं कि पहुंच जाते हैं ना वहां। ए अमेरिका में ऋण सीमा बढ़ाने वाला विधेयक सीनेट में पास हुआ है। अमेरिकी वायुसेना अकादमी में समारोह के दौरान मंच पर गिर पड़े जो बाइडन साहब। और व्हाइट हाउस ने कहा राष्ट्रपति बाइडन पूरी तरह स्वस्थ हैं। 80 वर्षीय बाइडन अमेरिका के सबसे उम्रदराज राष्ट्रपति साहब है ना। अमेरिका में भारतवंशी देव साहब बने स्पेलिंग बी के चैंपियनशिप। एलन स्टीफंस बनी बीबीसी की नई कार्यकारी अध्यक्ष। ब्रिटिश सरकार ने रिचर्ड शाम के इस्तीफे के बाद आप देखिए 5 माह बाद शुक्रवार को बीबीसी के नए कार्यकारी अध्यक्ष बना दिए हैं। बीबीसी आप लोग देखते रहते हैं ना, उसी की बात हो रही है। इसे आप क्या कहते हैं, ब्रॉडकास्टिंग कंपनी के नाम से जानते हैं, द ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन। इसकी स्थापना की बात करें तो आप देखेंगे 1922 में इसकी स्थापना हो गई थी और इंग्लैंड में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा, लंदन में। मुंबई हमले के आरोपी राणा ने भारत प्रत्यर्पण को दी चुनौती। अमेरिकी कोर्ट ने पिछले महीने दी थी मंजूरी। तहव्वुर को भारत लाने की थी हो रही थी तैयारी। ये 26/11 के जो आतंकी हमले हुए थे ना, उन्हीं की बात हो रही है। रूस को अस्थिर करने की मंसूबे मंसूबे पर सफर सफल नहीं होने देंगे, पुतिन साहब कह रहे हैं। आप देख रहे हैं कि रूस और ये आप देखते हैं कि यूक्रेन यहाँ देखने को मिल जाएगा, ये रूस है, इन दोनों के बीच युद्ध चल रहा है ना। वर्चुअल परीक्षण में एआई ड्रोन ने ऑपरेटर को ही मार डाला। ये अमेरिकी वायुसेना ने ऐसे ही परीक्षण से इनकार किया है। और आप देखते हैं कृत्रिम बुद्धिमत्ता वाली बात हो रही है ना, उसी की लेकर बात हो रही है।
बगावत, आप देखते हैं अमेरिका में एआई से नियंत्रित ड्रोन अपने ही मानव ऑपरेटर से बगावत कर नियंत्रण से बाहर होगा। ऑपरेटर के नए आदेश अच्छे नहीं लगने पर उसने उसे ही मार डाला है, इसीलिए यही चिंता जताई जाती है। ऑलराउंडर तय करेंगे किसके सिर सजेगा ताज। ओवल में आप देखिए पिच से बल्लेबाजों के साथ ही गेंदबाजों की को भी मदद मिलने की आशा है। डब्ल्यू टी टी सी ऑलराउंडर आक्रमण की बात हो रही है। भारत आईसीसी राजस्व के अड़तीस प्रतिशत का हकदार है, गोल्ड कह रहे हैं। इंग्लैंड और वेल्स क्रिकेट बोर्ड के मुख्य कार्यकारी अधिकारी रिचर्ड गोल्ड्स ने माना है। और आईसीसी की अगर हम लोग बात करें तो किसकी बात हो रही है? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की बात हो रही है। इसकी स्थापना कब हुई थी? ये आप देखेंगे इसकी स्थापना हुई थी, कब हुई थी बताइए? 15 जून 1909 में। और दुबई संयुक्त अरब अमीरात में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा। दिल्ली ने श्रीजा को चुना अरुणा यू मुंबा टीम में आप देखते हैं राष्ट्रमंडल खेलों के पदक विजेता है श्रीजा। श्रीजा अकुला को अल्टीमेटम टेबल टेनिस लीग के चौथे सत्र के लिए शुक्रवार को खिलाड़ियों के ड्राफ्ट में दबंग दिल्ली ने चुना है। फ्रोकीना के विरुद्ध कड़े संघर्ष के बाद जीते जोकोविच साहब। दो बार के चैंपियन नोवाक जोकोविच ने सोमवार को शुक्रवार को उनतीसवीं वरीयता प्राप्त स्पेनिश खिलाड़ी अलेजांद्रो डेवे डेविडोविक फोकिना को आप देखते हैं कि हराकर फ्रेंच ओपन के चौथे दौर में प्रवेश किया है इन्होंने। अदिति अशोक अमेरिका ओपन में दूसरे स्थान पर रही हैं। खेल मंत्रालय ने ओलंपिकों का प्रस्ताव स्वीकार किया है, आप देखेंगे। भारतीय युवा पहलवान सोनम मलिक और निशा दहिया को यहाँ शुक्रवार को U W W racing series tournament के पहले दौर में पराजय झेलनी पड़ी है इन्हें। सिटी की तिहरी खिताबी जीत के बीच यूनाइटेड की चुनौती है, डेविड साहब कह रहे हैं। लक्ष्य सेन थाईलैंड ओपन के सेमीफाइनल में पहुंच चुके हैं। भारतीय हॉकी टीम ने टीम ने बेल्जियम को पाँच जीरो से हराया है। वन संरक्षण बिल के मामले में मद्रास हाईकोर्ट के आदेश पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगाई है। सोमवार तक तमिल भाषा में बिल की प्रति जारी हो जाएगी, तुषार मेहता करें। सुझाव सिर्फ हिंदी व अंग्रेजी में मांगे गए थे, जिसके लिए आपत्ति दर्ज की गई थी। तय कर लें अपना लक्ष्य और उसके प्रति लगे रहें, यही आपकी सफलता की जुनून की बात है। ऑनलाइन तैयारी में सहयोगी ऐप आप लोग देख रहे हैं आजकल।
ये आप देखिए यहाँ जनरल नॉलेज से जुड़ी हुई जानकारी रहती है, परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से भी रहती है। वायसराय लॉर्ड माउंटन माउंटबेटन ने भारत पाक बंटवारे की घोषणा की थी। वायसराय लॉर्ड माउंटन ने उन्नीस सौ सैंतालीस में आज ही भारत पाकिस्तान के बंटवारे का ऐलान किया था और समझौते के तहत हिंदू बहुल क्षेत्रों को भा-, भारत एवं मुस्लिम बहुल क्षेत्रों को पाकिस्तान में शामिल करने की रूपरेखा तय हुई थी। दोनों देशों के बीच सीमा का निर्धारण सर सिरिल रेडक्लिफ ने किया था। जो रेड क्लिफ रेखा देखते हैं तो इन्हीं के नाम पर पड़ी। स्पेस, स्पेस वॉक करने वाले पहले अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री बने एडवर्ड राइट। उन्नीस सौ पैंसठ में आज ही के दिन एडवर्ड राइट स्पेस वॉक करने वाले अमेरिकी, अमेरिका के पहले और दुनिया के दूसरे व्यक्तित्व बने हैं। नासा ने सबसे पहले आप देखिए स्पेस वॉक की तैयारी की वो घोषणा की थी, लेकिन तीन महीने बाद पहले रूस ने अपने अंतरिक्ष यात्री एलेक्सी को भेजकर यह रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। ये हिंदी साहित्य साहित्यिक पत्रकार, पत्रकारिता के प्रतीक पुरुष हैं पंडित बालकृष्ण। हिंदी साहित्य पत्रकारिता को समृद्ध करने वाले पंडित बालकृष्ण भट्ट का जन्म अठारह सौ चवालीस में आज ही प्रयागराज में हुआ था। विपरीत परिस्थितियों का सामना करने करते हुए तीन दशक से ज़्यादा समय तक हिंदी प्रदीप का प्रकाशन एवं संपादन किया और निबंधों के हृदयों को झकझोर देने वाले लेखन से उनका तेवर दिखता है और उनके द्वारा लिखे गए ईमानदार ईमानदारी जी महत्व जैसे निबंध आज भी सोचने पर विमर्श करते हैं और लगभग एक हज़ार निबंधों का लेखन किया और नाटक को संपादकीय टिप्पणियां भी उनकी अनूठी लेखन शैली के परिचायक हैं। सैटेलाइट टैगा, टैग लगा ओलिव रिडले कछुआ महाराष्ट्र से केरल पहुंचा, ये आप देखेंगे। वर्ष दो हज़ार बाईस में पहली बार किया गया था ये प्रयोग। और इस सैटेलाइट टैग के साथ ओलिव रेलवे कछ, रे, रेडले कछुए के आंदोलन के समर्थ संबंध में एक अत्यंत महत्वपूर्ण अद्यतन के रूप में क्या माना जा रहा सकता है। इसके अनुसार माधव कछुआ बागेश्वरी, जिसे रत्नागिरी में टैग किया गया था, केरल पहुंच गया है। प्रवासन व व्यवहार को समझने में मिलेगी इससे मदद। और आप देखते हैं कि केरल के कोल्लम से पचहत्तर किलोमीटर दूर है बागेश्वरी, कर्नाटक के गहरे पानी में पहुंच चुका है ये गुहा। धीरे धीरे वजन घटाना ही होगा हितकारी। जितना तेजी से वजन घटता है उतना तेजी से वापस आने की संभावना रहती है। यूनिवर्सिटी ऑफ सिडनी में चार्ल्स पार्किंसन सेंटर में ये शोध हुआ है। कुछ बातों का ध्यान रखें, वजन घटाने की प्रक्रिया में सही मात्रा में प्रोटीन लेना बेहद जरूरी है। प्रोटीन, प्रोटीन से आप लंबे समय तक ऊर्जावान रहते हैं और उच्च प्रोटीन का सेवन मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है, भूख को कम करता है, वजन को नियंत्रित करने वाला हार्मोन को व्यवस्थित भी करता है। वजन घटाते समय लोग अक्सर गुड फैट युक्त पदार्थों का सेवन भी बंद कर देते हैं। इससे आपकी चर्बी तो कम हो जाएगी लेकिन आपको कमजोरी महसूस हो सकती है और इसलिए ज़रूरी है कि संतुलित आहार का नियमित सेवन करें। अधिक पानी पीने से वजन घटाने में मदद मिलती है और चर्बी वालों का सबसे अच्छा तरीका है अधिक से अधिक मात्रा में पानी पिए और इससे आप अधिक खाने से बचेंगे और कैल-, कैलोरीज और फैट दोनों से दूर रहेंगे।
बंगाल में आप देखिए साठ दस हज़ार छः सौ रुपये में बिका एक आम। ये बंगाल के बीरभूम जिले में दुबरा दुबराजपुर इलाके में शुक्रवार को आप देखिए हुई नीलामी में एक दस हज़ार छः सौ रुपये का बिका है। मिर्जा इजाज बेग नामक एक स्थानीय व्यक्ति ने इसे खरीदा है। यह आम मुख्य रूप से जापान में पैदा होने वाली मिया जाकी प्रजाति का है, जिसकी गिनती दुनिया की सबसे महंगी प्रजाति आमों में की जाती है। शोक से बढ़ सकती है हृदय संबंधी आप देखते हैं कि समस्याओं का जोखिम, तो ध्यान रखिए आजकल आप देख रहे हैं कि कम उम्र में ही आ जा रहा है। भैंस से बुद्धिमानी दिखाकर शेरों से बचा ली जान। ये आप देखिए कहाँ केपटाउन की बात हो रही, भारत की नहीं बात हो रही। मस्टोडन का एक फीट लंबा दांत, ये अमेरिका की कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया में समुद्र तट पर आप देखिए प्राचीन मस्टोडन हाथी जैसा जानवर का दांत मिलता है। एक फीट लंबे इस दांत को तट पर सब टहलते समय जेनिफर सुहेन नामक एक महिला ने देखा था। यह भी उन्हें ज्ञात नहीं था कि यह विचित्र सा क्या है, और जिज्ञासा के वशीभूत होकर उन्होंने इसका एक फोटो लेकर इंटरनेट मीडिया और प्लेटफॉर्म पर आप देखिए पोस्ट कर दिया, जिसका उत्तर दिया Santa Cruz museum of natural history की जीवाश्म विज्ञानी संग्रहालय सलाहकार बेन थॉम्पसन। उन्होंने बताया कि यह एक विलुप्त जानवर मस्टोडम की घिसी हुई दाढ़ है। और आप देखेंगे यह एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है, लेकिन जब वे तट पर पहुंचे तो मस्टोडन का दांत गायब हो चुका था और एक व्यक्ति थाम, थॉम्पसन की ओर से इसे खोजने में सहायता के सार्वजनिक अनुरोध के बाद यह फिर मिला, फिर मिला। और एक स्थानीय नागरिक जिस जिम स्मिथ ने समुद्र तट पर नियंत्रित जॉगिंग के दौरान इसे देखा और म्यूजियम को सौंप दिया था इसने। या आप देखिए मूवी और से जुड़ी खबरें हैं, देखना हो तो देख लीजिए, पढ़ना हो तो पढ़ लीजिए, छोड़ना है तो छोड़ दीजिए। तो इस तरह से आप देखेंगे कि आज के न्यूज़पेपर की कहानी खत्म होती है, आप पढ़ते रहिए। और आप देखिए बहुत सारे आर्टिकल आप देखेंगे कि मैं फेसबुक पेज पर डाल देता हूँ, क्योंकि आप देखिए डेली डेली रिपीट होते हैं, उनका कोई मतलब नहीं रहता है, उनके बारे में हम लोग एक बार बात कर चुके हैं। और आप लोगों से हमेशा कहता हूँ कि आप लोग डेली जुड़े रहिए तो आपको परेशानी भी नहीं होगी, ठीक है। कोई सवाल हो आपका तो आप मुझसे पूछ सकते हैं।